हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है हर्ष और स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं redmi note 10 pro का macro camera test। जी हाँ फ्रेंड्स, redmi note 10 pro का macro camera test हम करने वाले हैं। यह है Redmi का Note 10 Pro। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें आपको मिलता है 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा। और जैसा कि आप बाहर देख सकते हैं हम आउटडोर्स में भी आ चुके हैं macro shots को लेने के लिए। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो का आप पूरा देखना और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम करने वाले हैं redmi note 10 pro का फर्स्ट फोटो क्लिक हम करने वाले हैं मैक्रो कैमरा से। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पेड़ पे हमको मिल जाती है फंगस। इस फंगस का हम फर्स्ट फोटो क्लिक करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्रो मोड में जाके लेंस को आपको मैक्रो कर लेना है और अब हम फोटो को क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको फंगस मिल जाती है, इस फंगस का मैं फोटो क्लिक करता हूँ।
तो अभी हमने क्लिक किया है ट्री मॉस का फ़ोटो एफ टू पॉइंट फोर पर। I S O हमने लोएस्ट रखा है फिफ्टी पे। तो macro photography Redmi Note 10 Pro से बहुत ही अच्छी हो जाती है, जैसे कि आप डिटेल्स इसकी देख सकते हैं ट्री मॉस की। तो अब बात करते हैं सेकंड फ़ोटो की।
तो फ्रेंड्स अभी जो है मैं यहाँ पे नीचे एकदम ग्राउंड का फोटो क्लिक करने वाला हूँ। यहाँ पे नीचे बहुत सारे स्टोन है छोटे छोटे, उनका मैं फोटो क्लिक करता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स अभी आप देख रहे हैं स्मॉल स्टोन्स की फ़ोटो, जो कि मेरी आइज़ ने भी कैप्चर नहीं की। Redmi Note 10 Pro के सुपर मैक्रो कैमरा ने कैप्चर किया। इसकी डिटेल्स और स्टोन्स की कलर हम एकदम एक्यूरेट इसमें देख पा रहे हैं। ये है कमाल Redmi Note 10 Pro के macro camera.
A few moments later.
Third number पे जो हमने प्लांट का फ़ोटो क्लिक किया है ये हमारा one of the best photo है, क्योंकि ये यूनिक प्लांट है और इस तरह की जो photography करना बहुत ज़्यादा इजी नहीं होता है। और फ्रेंड्स मैं अगर बात करूँ आपसे तो जो वीडियो में आपको फ़ोटो क्लिक करते हुए दिख रहा हूँ ये एक्चुअल टाइम पे लेफ्ट वाला फ़ोटो मैंने क्लिक किया है फ्लावर का, जो आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं। एंड राइट साइड में जो आप फ़ोटो देख रहे हैं ये भी मैंने इसी के पास में क्लिक किया है ग्रीन टेक्सचर प्लांट का। और प्रीवियस वीडियो में आपने जैसा कि देखा है कि प्लांट्स के फ़ोटोज़ हम बहुत ही अच्छे क्लिक करें Redmi Note 10 Pro में बहुत ही अच्छे फ़ोटोज़ क्लिक होते हैं। तो अगर आप इसको photography के लिए लेना चाहते हैं तो photography के लिए बहुत ही अच्छा फ़ोन ये रहेगा। और मैं आपसे बात करता हूँ photography की आगे इस वीडियो में।
2,000 years later.
Friends ये है हमारी वीडियो का लास्ट पार्ट, जो कि इंसेक्ट photography. इंसेक्ट photography में आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने लेफ्ट और राइट साइड में आपको स्क्रीन पे फ़ोटोज़ दिए हुए हैं और इस तरह की जो फ़ोटोज़ हैं ये एक्चुअल टाइम पे शूट करना बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं होता है। एज you know, जैसे कि आप जानते ही हैं, एक्चुअल टाइम पे इस तरह की फ़ोटोज़ को क्लिक करना बिल्कुल पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए हमने अलग अलग लोकेशंस पे जाकर इनको शूट किया है और स्क्रीन पर आप देख ही सकते हैं बिल्कुल।
Redmi Note 10 Pro macro test. और अगर आप इस फ़ोन को लेना चाहते हैं कैमरा के लिए, photography के लिए, तो ये अंडर ट्वेंटी के one of the best choice रहेगी इन माय ओपिनियन। और अगर मैं आपको बताऊं तो सामने स्क्रीन पर आप देख ही सकते हैं ग्रीन स्पाइडर और शायद इसको नींद आ रही है। तो फ्रेंड्स बस आज की इस वीडियो में इतना। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।